सिनेमा डेरी में आज हम एक्स्प्लेंट करेंगे रशियन फिल्म मौरोजोव फिल्म की शुरुआत में हमें बुजूर्ग आत्मी को दिखते हैं जो अपनी स्नाइपर गन पर एटेक स्कोप लगाता है फिर निशाना लेकर दुश्पन पर फायर करता है और दूसरी गोली लैंड मैंड पर फायर करता है जिससे वहाँ पर खड़े सबी चर्मन से निकमारे जाते हैं जिसके बाद हमें उस बुजूर्ग आत्मी के बारे में बताया जाता है जिसका नाम है मौरोजोव बच्पन में मौरोजोव साइंटिस्ट बनना चाहता था लेकिन रश्जन रेवलिशन में शामिल होने के कारण उसे स्कूल से निकाल दिया गया था इसके बाद उसे कहीं बार देश से भी निकाला गया वो कहीं यूरोपियन देशों में रहा और यही कारण था कि मौरोजोव अंग्रेजी फ्रेंच और जर्मन समित 11 भाशाए बोल सकता था साल 1911 में मौरोजोव को जार की हत्या के आरोफ में गिरफतार करके 24 साल के लिए जिल में डाल दिया गया था इसी दोरान मौरोजोव ने फिजिक्स, केमिश्ट्री और एकोनोमी जैसे कहीं सब्जेट की पढ़ाए की जिसके कारण मौरोजोव एक ओल्टराउंड जिनियस बन चुका था साल 1932 में जब मौरोजोव 78 साल के थे तब उन्हें USSR Academy of Science में मानत सभ्यपत देकर सन्मानित किया गया जिसके बाद भी मौरोजोव देश सिवा का कोई भी मौका छोड़ना नहीं चाते थे इसलिए जब दूसरे विश्वयूत में जर्मनी ने रशिया पर आकरमंट किया तब मौरोजोव रश्चन सेना में शामिल होने के लिए चले गए उस वक्त उनकी उम्रा 87 साल की थी 87 साल के बुढ़े आदमी को देखकर वहां खड़े नौजवान सेनिक पहले तो उनका मजाक उड़ाते हैं तबी आर्मी अफसर मौरोजोव को अपने स्किल दिखाने के लिए राइफल देते हैं बुज़ुर्ग मौरोजोव राइफल लेकर एक कैन पर निशाना लगाते हैं लेकिन निशाना चुक जाता है यह देखकर वहां खड़े सैनिक हसने लगते हैं तबी मौरोजोव कहता है कि उसने कहीं सालों से बंदुक को हाथ नहीं लगाया है इसलिए वो एक बार फिर कोशिश करना चाता है लेकिन अफसर उसे कहता है कि जंग में दुश्मन दूसरा मौका नहीं देगा बैटल फिल्ड में गोली चलाने के लिए सिर्फ एक मौका होता है अफसर ऐसा इसलिए कहता है ताकि मौरोजोव वहां से चले जाए क्योंकि वो देश के इतने सन्मानित शक्षियत की जान खत्रे में डालना नहीं चाता था लेकिन मौरोजोव जीत करता है कि वो दुश्मन को मारने के लिए फ्रेंट लाइन पर जाना चाता है मौरोजो की जित देकर आर्मी अफसर कहता है कि वो उसे फ्रेंट लाइन पर नहीं बेश सकता लेकिन वो चाहे तो सैनिकों की ट्रेंच की सफाई और उनके लिए खाना और गुला बारुद सप्लाइ करने का काम कर सकता है कुछ दिर बाद रशियन आर्मी का कैप्टन ट्रेंचिस साफ करने के लिए कुछ लोगों को चुनता है लेकिन वो मौरोजो को कैम्प में रहने के लिए कहता है तो कि ये ट्रेंच जर्मन सैना के काफी नस्दिक है तभी मौरोजो कहता है कि उसके साथ एक आम सैनिक जैसा ही बर्दाव किया जाए अब वे मौरोजो के साथ ट्रेंच पर पहुँचते है वे देखते हैं कि कुछी दूर जर्मन सैनिक लैंड मैंड बिशा रहा है तीन सैनिक आपस में बात करते हैं कि अब क्या करे सिनियर्स को बता या नहीं तभी वे मौरोजो को घांस में रिंगता हुआ देखते हैं यहां पर वो द्रश्य आता है जो हमने शुरुआत में देखा था मौरोजो लैंड मैंड के साथ सभी जर्मन सैनिक को मार देता है मौरोजो की बहादूरी देखकर उसके साथी सैनिक काफी प्रभावित होते हैं हलाकि मौरोजो उन्हें बिना कोई ओर्डर के दुश्वनों पर गोलिया चलाई थी इसलिए उसकी राइफल जब्त कर ली जाती है मौरोजो के पास राइफल नहीं है इसलिए वो कहता है कि उसे मेडिक के तोर पर काम करना है ताकि वो यूद में घायल रश्यन सैनिक को की सारवार कर सके मौरोजो एक मेडिक के तोर पर काफी शांदर काम करता है ऐसा मानो कि वो कोई डॉक्टर हो कुछी दिनों के बाद जर्मन सेना रस्यन सेनिकों से बड़ा लेने के लिए रात को रस्यन सेना के केंप में गुश जाती है। और एक रस्यन सेनिक को हाइजिक कर लेते हैं। लेकिन तबी आवास उने से संत्रिकी डूटी कर रहा सेनिक उनके पीछे जाता है। जर्मन उसे गोली मार देते हैं। मौरोजो गोली की आवाज सुनकर वहाँ पर आता है। वो बिना किसी हिचकी चाहट के गन उठाता है और दो जर्मन सेनिक को मार देता है। वहीं एक जर्मन सेनिक घायल हो जाता है। तबी वहाँ पर बाकी रशन सेनिक आ जाते हैं जो घाय मौजुद सभी लोग चौंक चाते हैं और सोचते हैं कि ऐसा कौन सा काम है जो मौरेड जो नहीं कर सकता मौरेड हो की पुश्ठाच में वो चर्म sport को ट्रेनिंग के लिए कहा चाता है मौरोजोव मौसम के बतलाव, हवा की गती, एर प्रेशर और हुमिडिटी का स्नाइपिंग पर क्या असर होता है ये नए सेनिको को सिखाता है जिसे कुछी तिनों में स्नाइपिंग स्कॉर्ट के फाइरिंग लेवल में काफी अच्छा सुधार होता है बेतर स्नाइपर स्कॉर्ट के कारण बैटल फिल्ड में रशन सेनिको को काफी मदद मिलती है रशन सेना को स्नाइपर का कवर मिलने से वे यूद में जर्मन सेना पर हावी होने लगते हैं रशन सेना एक के बाद एक जर्मन पोश्ट पर कपचा करने में कामयाब होती है और इन सब के पीछे मौरोजो था जो जर्मन सेना के लिए सिर्दर्ड बन चुका है इसलिए मौरोजो का खात्मा करने के लिए जर्मन अपने सबसे खतरनाक स्नाइपर मार्टिन को बुलाते है और दोनों स्नाइपर के बीच युद शुरू होता है जर्मन स्नाइपर मौरोजोग को मारने के लिए जाल बिचाता है वो मौरोजोग की पोजिशन का पता लगाने के लिए एक रिफ्लेक्टर को रसी से बांता है लेकिन मौरोजोग को इसका पता चल जाता है जर्मन स्नाइपर रसिखेच कर अपनी रैफल से फायर करता है लेकिन तभी मौरोजोग को उसकी पोजिशन का पता चल जाता है और मौरोजोग एकी स्वाट में उसके साथी सैनिक को मार देता है दूसरा स्नाइपर लकड़ी से मरे हुए सैनिक का हेलमेट उठाता है ताकि मौ स्कोप में कोई भी दिखाई नहीं देता इसलिए वो वहां से चले जाने में ही अपनी भलाई समझता है जिसके बाद जर्मन सैना री इंफॉर्समेंट बुलाती है और रशन सैनिकों पर भीशन हमला करते हैं जर्मन सैनिकों की संख्यादा होने के कारण रशन सैनिकों को करेंगे और उन्हें दिल का दोरा भी बढ़ सकता है यह सुनकर रशन आर्मी कमांडर को भी यकिन नहीं होता लेकिन मौरोजों ने पहले भी कहीं चमतकार किये हैं जब जर्मन सैनिक फिर से एटेक करते हैं तब मौरोजों अपने सैनिकों को कान में इयर प्लक डालने के लि सैनिक उन पर फाइरिंग शुरू करते हैं और यहां पर मौरोजों अपने दिमाग से जर्मन एटेक को रोपने में काम्याब रहता है लेकिन जर्मन सैनिकों की तादात लगातार बढ़ती चाह रही है और रशन सैनिकों को यहां से हटना वेहत जरूरी है जो रशन सैनिक प सैनिकों पर गोली चलाते हैं लेकिन उनकी पोजिशन भी पता चल जाती है और तीन जर्मन स्नाइपर को मार गिरा जाता है अब जर्मन के पास स्नाइपिंग के लिए सिर्फ मार्टिन बचा है जो एक रशन सैनिक पर गोली चलाता है जो उसके हाथ में लगती है मार्टिन को स्नाइपर्स का खत्रा टल जाने से अब रशन सेना आके बढ़ रही है कुछ दिनों तक जंगल में आके बढ़ने के बाद मौरोजो की तबियत खराब होने लगती है तब ही उन्हें गोरिला यूद करने वाली रशन टोड़ी मिलती है जो सभी रशन सैनिको को अपने गाउं लेकर आती है गोरिला सैनिक रशन सैनिको की अच्छी खातिरदारी करते है शाम के वक्त एक सैनिक को किसान के घर में जड़ी बुटिया मिलती है जिससे वो मौरोजो का इलाज करते है और मौरोजो की तबियत में सुतार होता है अगली सुबह जब मौरोजो उठता है तब उसे लगता है कि यहां पर खत्रा है इसलिए वो एक सैनिक को खुफिया तोर पर चेक करने के लिए कहता है जैसे ही वो सैनिक बाहर आता है एक जर्मन सैनिक उस पर हमला करता है जिसके बाद जर्मन सैनिक रशन केम्पें घुसकर सभी रशन सैनिको को बंदी बना लेते हैं वहीं आर्मी कमांडर डेविट जो की अटारी में सो रहा था, वो उपर से दो जर्मन सैनिकों पर फायर करता है, और खिड़की से बाहर कुछ जाता है, लेकिन गुरिला सैनिक जो उन्हें यहाँ पर लाये थे, वो डेविट को गोली मार देते हैं, दोस्तों, यहाँ पर हमें पता चलता है, कि यह गाउं जर्मनों के कंट्रोल में है, अब रशन सैनिकों को एक जोपड़ी में बंदी बना कर रखा जाता है, वहीं एक जर्मन अफसर उस गाउं की रशन नर्स पर रेप करने के लिए उसे लेकर जा रहा है, गदार गुरिला उसे रोकने की कोशिश करता है, लेकिन वह जर्मन अफसर उन्हें पिटता है, गुस्य में आकर दोनों गुरिला उस जर्मन सैनिक को मार देते हैं, गुलियों की आवाद सुनके कहीं जर्मन सैनिक महाँ पर आ जाता है, गोरिला सैनिकों को अब समझ आती हैं, वो नहीं चाहते हैं कि आने वाली पीड़ी उन्हें गड़दार कहें, इसलिए वे जर्मन सैनिकों से लड़ते हैं, गाउं के लोगों भी जर्मनों से लड़ने के लिए तयार हो जाते हैं, एक मैला रशन सैनिकों की जुपड़ी में ए दोनों गोरिला सेनिक की डियर्ट गोड़ी के पास आते हैं तब ही जर्मन अफसर को गोली लगती है जिससे दोनों और फिर से फाइरिंग शुरू हो जाती है मौरोजो की स्नाइपिंग और रशन सेनिकों की टाबर तोल फाइरिंग ने जर्मनों का सफाया कर दिया अब रशन सेनिक आगे की स्टेटरजी डिसकस कर रहे होते हैं तब ही एक रशन अफसर को स्नाइपर की गोली लगती है जर्मन स्नाइपर मार्टिन वहाँ पर आ चुका है जिसने एक बेल्ट आवर पर पोजिशन ली है इसलिए वो आसानी से रश्यन सैनिक को मार रहा है मौरोजोग को कैसे भी करके बेल टावर में जाना है इसलिए दो रशन सैनिक मार्टिन के सामने आकर उसका ध्यान बढ़काते है मौरोजोग बेल टावर में आ जाता है तब ही मार्टिन को अंदाजा होता है कि नीचे कोई है दोनों एक दुसरे पर फाइरिंग करते हैं लेकिन दोनों के पास कवर है उस दिर बाद मार्टिन मौरोजोग को सरंडर करने के लिए कहता है लेकिन मौरोजोग फाइरिंग करके उसे जवाब दिता है तब ही बेल टावर में एक बड़ा सा बेल बचता है जिस पर Morozo की नजर बढ़ती है उसकी जेब में भी एक छोटा सा बेल है जो से उसकी पत्नी ने दिया था Morozo बेल टावर के बाहर आकर छोटा सा बेल उसकी जगह पर फैकता है घंटी की आवाज से मार्टिन नीचे देखता है तबी Morozo बड़ा सा बेल जिस रसी से बंदा है उस पर निशाना लेता है और ट्रिगर दबा देता है 300 पाउंट का बेल मार्टिन के सीर पर गिरता है और उसकी वही पर मौत हो जाती है 87 साल के Morozo ने स्नाइपर्स के बीच जंग चितने के लिए एक बार फिर अपनी बुद्धी और बहादूरी का इस्तमाल किया Morozo एक मैने से भी कम वक्त के लिए रशन सेना में रहा जिसमें उसने कहीं उपलब्दिया प्राप्त की साल 1944 में Morozo को Defense of Leningrad और Order of Lenin के एवोर्ड से सन्मानित किया गया और 30 दुलाई 1946 को 92 साल के लिजेंड Morozo की मृत्य हो जाती है Morozo की मृत्य के बाद उनके सन्मान में एक ग्रह का नाम Morozo रखा गया लेकिन Morozo को सबसे बड़ी स्रद्धान जली ये है कि वो आज भी रश्या के इत्यास में सबसे ओल्डेश्ट रेड आडमी सोलजर और स्नाइपर के तौर पर जाना जाता है और इसी के साथ सच्ची घटना पर बनी ये फिल्म समाप्त हो जाती है